पाजपावनों देश पर वेचे नागरिक्ता सोद एक्ट समन्दी जागरो करंदेली मीटिंगा कीतियां जानिया हन। इसे रेतेत आज पाजपादे कौम्मी उपरदान शेवराज सिंग चुहान लुद्याना पुछे। उन्हाने पत्रकारा नाव गलवात कर देयां नागरिक्ता सोद एक्ट दी हमायत कीती है। उन्हारा केना है कि एक नूद देश वेचे लागो किसे भी कीमते होके रहेगा। लेकिन CAA बहुत मानवी कानून है। मैं मैडम सौनिया गांदी से पूछना चाहता हूँ। CAA का किस बात के लिए विरोध कर रही है। CAA में आखिर ऐसा क्या है। धार्मिक आधार पर प्रितारित। पाकिस्तान बंगला देश और अफगानिस्तान में जो अल्फ संखक है। चाहिए वो हिंदू हो, सिखो, बौध हो, पार्शी हो, ईसाई हो, जो धार्मिक आधार पर प्रितारित किये जा रहे हैं। और जो भारत में रह रहे हैं, उनको नाग रिखता देने का कानून है। इस सबड़ा मानवी कानून कोई हो नहीं सकता। हम सब जानते हैं पाकिस्तान में बिवाजन के दंसको भी सबसे ज़्यादा पंजाब ने भुगता हैं। विवाजन के समय जो हालात बने थे, उस समय पाकिस्तान में 23% अल्व संख्या खुगा करते थे। हिंदू सिख सब मिला के, आज घटे घटे उनकी संख्या दो प्रिश्चत से भी कम हो गई है। आखिर बागी कहां गए? या तो मार दिये गए? कई देश छोड़के पाकिस्तान, बंगला देश छोड़के भारत आ गए। अन्यकों का धर्मान तरण किया गया। और आज भी अल्व संख्यक पाकिस्तान में सुरक्षित हैं क्या। अभी गुरुद्वारा ननकाना साहब पर दुर्भागे पूर्ण घटना पत्थराओं की हुई। और जिजधंकी भाब भाब सा बोली गई, मैं दोरा न नहीं चाहता। खौफर आतं के साय में जी रहे हैं। परमिंदर जो रविंदर जो साधी की सेरवानी लेने निकले थे। उनकी हत्या कर दी गई। हत्या, लूट मार, अपरंड, बेटियां उठा ली जाती है। जवर्दस्ती धर्मानतरन होता है। एक हजार बेटियां धर्मानतरित की जाती है और निकाहे कर दिया जाता है मिया मिठ्ठू जैसे लोग वहाँ है जो धर्मानतरण के काम में ही लगे रहते हैं वहाँ अल्ब संख्यकों की जान सुरक्षित नहीं है, मान सुरक्षित नहीं है, सम्मान सुरक्षित नहीं है चानून बनाया गया, क्योंकि यहां भी वो नारकी जीवन जी रहते हैं, तो उसमें गलत क्या है, मैं तो पंजाब के मुखवंती से भी पूछना चाहता हूं, आखिर CAA का विरोध वो क्यों कर रहे हैं, और CAA के बहाने, कांग्रेस ने देश को हिसा की आग में जोका, बैसे तो माव लिंचिंग की सबसे बड़ी घटना कांग्रेस नहीं की, 1984 मैटी फोर में, जब बड़ा पेड़ गिरता है, तो धरती हिलती है, जैसी भासा वोल के ततकालीन, प्रधान मंत्री जी ने, हिंसा की आग को भड़काया था, और आज कई सवाल खड़े होते हैं, मद्रपदेश के मुख मंत्री पे भी उंगली उठती है, अमाव लिंचिंग करने वाली पार्टी, आज फिर देश को हिंसा की, आग में जोकने की साजिस रख रहे हैं, रच रहे हैं, दस जन्पत, CAA के विरोध का कैंदर बना है, और राउल गांधियों, प्रियंका गांधियों, ये केवल गलत फ़हमी पैदा करके, पहले इनों ने जितने प्रियास किये सफल नहीं हुए, तो अब CAA के नाम पे आग लगा दो, अजले भारती जन्ता पार्टी, नागरिक्ता संसोधन कामीन को लेके, पूरे देश में जन जागरन अभियान चला रही है, मानी प्रधान मंत्री जी सहित, राश्टी अद्यक्ष मानी अमिस सहित, अमिस जी सहित, जेपी नड़ा जी सहित, हमारे नेता निकलें, सारे कारिकरता निकलें लेकिन कांग्रेस को जबाब दैना पढ़ेगा नन्काना साहब पर हमला के बाद गुरुद्वारा नन्काना साथ 15 गंटे क्यों लेगे सुनिया जी बोलने में, भर्सना करने में, निंदा करने में और यहां एक नेता हैं जो बहुत बोलते हैं कभी रुकते ही नहीं है हम नंकाना सहाब गुरुद्वारा नंकाना सहाब पर हमला हुआ तो उनकी जवान को नहीं खुड़ा के इमरान से दोस्ती इतनी पक्की है के अपने देश के इचाल नहीं है पक्त करो नहीं है